हर खबर की अपडेट सबसे पहले पाने के लिए सब्सक्राइब करें हमारे नीज चेनल को घंडे का बटन दबा कर पाएं सबसे तेज समाचार आपके मोबाइल पर अर्पसंख्यक मुस्लिम वर्ग के सरस्यों कि आई दिन मौब लीचिंग करते हुए तीजा रही हत्याओं के विरोध में कठोर कानून बना कर उनकी सुरक्षा सुनेश्चित करने के संबंद ले माननी महोदय लोक्तांत्रिक मुल्क हिंदुस्तान में विगत कुछ वर्षों से आई दिन हो रही अल्पसंख्यक मुस्लिम समुदाय के नव जवानों एवं मुजूर्गों के साथ एक विशेश वर्ग वा एक विशेश उदमादी एवं राश्विरोधी दल के द्वारा घ मुस्लिम अल्पसंख्यक वर्ग के परप्रसादित भी किया जा रहा है जो कि संभावता किसी भी प्री प्लानिंग योजना के तहट किया जाना प्रतीत होता है इसी प्रकार की घटनाए नव यूवक महम्मद तब्रेज अंसारी के उपर चोरी का जूटा आरोप लगा कर उस विशेश वर्ग वा राश्विरोधी संगठन के यूवक को द्वारा कानून अपने हाट में लेते हुए इस मुस्लिम यूवक को सर्वजानिक स्थल पर बुरी तरह से यातनाय देते हुए लगबग 18 घंटों तक उसके साथ बैरहमी से मार्तीत की गए जिससे उसकी म्रतीव होना कारीज दूए और उसी मार्तीत का विडियो बनाकर सोचल मीडिया पर भी ऐसे आसामाजी तद्वो जो माब लिंचिंग के मामला हिंदूस्तान के अंदर चल रहे हैं उसके तहत खंडवा की आवाम की जानिव से एक राश्टपती के नाम एक ग्यापन सोपा गया है और जिसमें हम लोगों ने मांग की गई है कि सक्त से सक्त जो भी लोग माब लिंचिंग की कार गटना को अं जान देते हैं उनके खलाफ सक्त से सक्त कारवाई की जाए आज जो है कंडवा मुस्लिम समाज जो है हमारा नायव शेहर काजी सेयद निसार अली साब के नेतरतु में यहाँ पर मुस्लिम समाज के समस्त लोग यहां इखटा हुए है और जिला मानिय जिला कलेक्टर महदे के माध्यम से माहिम राष्टपती महोदे के नाम एक ज्यापन सोपा गया जिसमें ये मांग की गई है कि हिंदुस्तान के अलग-अलग शेहरों परदेशों में जो माबलीचिंग की घटनाएं हो रही है लगतार जिसमें 2014 के बाद से लगतार ये घटनाएं बढ़ रही है और इस में आज तक कोई ठोस कारवाई नहीं की गई है ना केंदर सरकार द्वारा ना राज्य सरकार द्वारा तो उसके लिए ठोस कानून बने केंदर उसमें केंदर सरकार एक बिल लेके आए जिसमें इस परकार की घटनाओं के लिए जो दोसी वेखती हैं उन पर कड़े अर्थि देकर गया मांग की गई